वेलकम तो आर चैनल नेवर कुएट हलो और वेलकम बाग तो आर चैनल नेवर कुएट दिस राहूल शर्मा और आम हेर विए थर्ड सेशन ओफ इपॉर्टन MCQs अबाट जमू एन किश्मीर तो हमारी वीडियो जो है वो बहुत इपॉर्टन होने वाली है इससे पहले दो सेशन आ चुके हैं अगर आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो प्लीज गू एन वाच थेम और इसके साथ अगर आप चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल आइकल को हिट कर लें ताकि आने वाली कोई भी इपॉर्टन वीडियो आप मिस न कर दें तो चैनल ये आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं प्रोसीजर सारा सेम है एक एकर के क्वेशन आएंगे राइट आंसर आता है तो बहुत अच्छी बात है नहीं आता तो राइट आंसर का वेट कीजेगा जी हाँ और एक चीज बहुत ही बहुत चुनके questions लाए जाते हैं तो प्लीज वीडियो को एन तक जरूर देखे ताकि कोई भी important question जो आप skip ना कर दें क्या पता वो question कल को आपके exam में आ जाए तो चलिए ज़्यादा बाते नहीं करते हैं ना ही आपका time waste करते हैं So let's get started, good luck to all of you तो आपके सामने आ रहा है question number one The Jammu and Kashmir government recently sought GI tag for which of the following product तो Jammu के एक product को GI tag मिला है जो कि बड़ा ही important question है तो आप मुझे बताएंगे कि कौन से product को GI tag में रखा गया है option A, Pashmina Shawl, option B, Saffron, option C, Neelam and option D, Gucchi mushroom तो right answer को guess कर ले, important question है right answer आने वाला है आपके सामने and the right answer is option D, Gucchi mushroom को recently GI tag मिला है तो ये बहुत बड़ी बात है हमारे लिए ठीक है तो Gucchi mushroom मैं बता दूँ एक बड़ा ही special type का mushroom होता है जो after rains forest areas में usually निकलता और ये काफी healthy होता है तो इसलिए इसकी जो demand है वो भी बहुत ज़ादा market में और ये बहुत costly भी होता है चले, question number two देखते है तो इस question में दो information है सबसे पहले जम्मू एं किश्मीर हाई कोट जो थी अब उसका नाम change हो चुका है अब वो बन चुकी है जम्मू कश्मीर एं लदाख हाई कोट ठीक है, तो question आपसे ये नहीं पूछा गया question है आपसे कि इनके new chief justice कोन है option A है मनोसिना, option B पंकज मितल, option C मुकेश कुलकरनी, option D अजे सैनी तो right answer को guess कर ले, right answer आने वाला आपके सामने hope आपने guess कर लिया होगा and the right answer is option B पंकज मितल जी हाँ, तो इसे पहले गीता मितल थे, अब पंकज मितल है जमू and किश्मीर and Ladakh High Court के तो चलिए देखते हैं question number 3 question number 3 है the book Land of Lamas is written by important question कि Land of Lamas जो किताब है, वो किस ने लिखी है option A, गिनेश दास बत्रा, option B, Sir Water Lawrence option C, G.C. Smith and option D, Alexander Cunningham तो जल्दी से right answer को guess कर ले अगर आपको answer आता है, बहुत अच्छी बात है अगर नहीं आता है, तो right answer देखते हैं तो चलिए, तो right answer है, इसका option D Alexander Cunningham ने लिखा Land of Lamas, naturally ये Ladakh के बारे में लिखा गया है so ये भी एक famous book है तो इसको याद कर लीजेगा, question number 4 देखते हैं, कारगिल विजे दिवस is observed on तो अभी पीछे हमने कारगिल विजे दिवस बनाया है, तो आप मुझे बताएंगे कि कारगिल विजे दिवस जो है, वो कब celebrate किया जाता है, so option है, 26 June, option B 26 July, option C 26 August and option D 26 September and the right answer is option B, 26 July चलिए देखते हैं, question number 5 पांडरे थन and old city of Kashmir is founded by तो कश्मीर की एक old city है जिसको पुरंदी स्थान भी बोला जाता है और पांडरे थन बोला जाता है तो ये जो old city थी कश्मीर की इसको किसने found किया था option A है King Hushka, option B King Kanishka, option C King Ashoka, option D King Damodar तो right answer अगर आपको आता है बहुत अच्छी बात है नहीं आता है, तो right answer आने वाला है आपके सामने and the right answer is option C King Ashoka ने ये city बिनाई थी जिसका नाम था पुरंदीस्तान and देरे देरे इसको convert कर दिया गया पांडरे थन आजकल इसको पांडरे थन बोला जाता है ये capital भी रहा है कश्मीर में Ashoka के टाइम पे चले देखें क्वेश्ट नमबर 6 which of the falling is the largest wild goat in the world which is found only in Jammu and Kashmir तो कितना important question है ये कि world में सिर्फ एक ही largest wild goat की variety है जो सिर्फ Jammu-Kashmir में पाई जाती है आप मुझे बताएंगे कि वो कौन सी है option A है अंगोरा, option B Nubian option C Ibex and option D Markhol तो जल्दी से answer को guess कर ले कि कौन सी wild goat variety है जो सिर्फ और सिर्फ Jammu-Kashmir में पाई जाती है वर्ल्ड में से ठीक है तो वर्ल्ड में और कहीं नहीं ये पाई जाती है सिर्फ कहां पाई जाती है Jammu and Kashmir में तो options आपके सामने है और right answer आने वाला है and the right answer is option D Markhol तो Markhol का नाम आपने सुना होगा ये एक wild goat की species है जो अब सिर्फ Jammu-Kashmir में पाई जाती है तो चलिए देखते है next question ऐसा ही important, question number 7 which of the following is not an endangered species of Jammu and Kashmir तो Jammu-Kashmir की कौन सी endangered species इन में से नहीं है वो आप मुझे बताएंगे option A है snow leopard, option B brown bear, option C black bear and option D Markhol तो right answer को guess कर ले right answer आने वाला है आपके सामने and the right answer is option C black bear जानी की जो बाकी तीन options हैं वो तीनों के तीनों endangered species हैं जो की Jammu-Kashmir में पाई जाते हैं option A snow leopard हो गया, brown bear हो गया और Markhol हो गया तो ये तीनों की तीनों क्या है, endangered species है तो जी हमें ज़रूर तो मैं ये ज़रूर mention करना चाहूंगा कि आप endangered species ज़रूर पढ़ने इसका question भी exam में आ सकता है चले देखते है question number 8 question number 8 है दूद पत्री, the valley of milk is located in which of the falling district of Kashmir तो कश्मीर में एक place है जिसका नाम है दूद पत्री तो आप मुझे बताएंगे जिसको valley of milk भी बोलते हैं तो आप बताएंगे कि वो कौन सी district में है ठेक है option A है अनंतनाग, option B बढ़गाम option C बारा मुला and option D बांधी पुरा तो जल्दी से answer को guess कर ले right answer आने वाला है आपके सामने and the right answer is option B बढ़गाम तो बढ़गाम में ये place है दूद पत्री, valley of milk बड़ा ही beautiful place है अगर कभी जाएं तो जरूर विजिट कीजिएगा चलि देखते है question number 9 in Jammu and Kashmir the greater himalayas are called Jammu and Kashmir में greater himalayas को क्या कहा जाता है option A the shivalik hills option B the tricuta hills option C janskar and option D none of these तो जल्दी से answer को guess कर ले important easy question है लेकिन हाँ कहीं वारी ऐसे tricky question पूछे जाते हैं exam में और जिनका answer हमें आते हुए भी नहीं आता है तो चलि देखते हैं इसका right answer क्या है and the right answer is option C तो Janskar range जो है उनी को हम greater himalayas भोलते हैं तो इसको याद रखिएगा आप मुझे comment section में बताएंगे कि ये जो greater himalayas है या जंसका range है ये जमू किश्मीर में कहा है जमू में है किश्मीर में है या लदाख में है ठीक है तो आप ये मुझे बताएंगे ठीक है चलिए देखते है question number 10 which of the falling was the first dynasty to rule over Ladakh तो Ladakh के उपर पहली dynasty जिसने rule किया था वो कौन सी थी option A Namgyal dynasty, option B Lachin dynasty, option C Dogra dynasty या option D Khaja dynasty तो जल्दी से right answer को guess कर लें अगर answer आता है या आप sure है अपने answer के लिए तो check कर लेते हैं कि आपका answer सही है या नहीं है तो let's देखते हैं आपने सही answer दिया है या नहीं दिया है and the right answer is option B Lachin dynasty जो थी वो पहली dynasty थी जिसने Ladakh के उपर rule किया था तो important question है याद रखेगा चले देखते हैं question number 11 डोगरी script is introduced by which of the falling king बहुत बहुत important question लगता है मुझे यह और यह जुरूर आना चाहिए exam में डोगरी script जिसके उपर डोगरी language चलती है तो वो जो डोगरी script है वो किस राजा ने introduce की थी option A राजा जंबुलोचन, option B राजा शक्तिकरन, option C राजा मलदेव and option D राजा दुरुवदेव तो right answer को guess करने कि इन में से कौन से king ने डोगरी script को introduce किया था तो right answer आने वाला है आपके पास क्योंकि आपने guess कर लिया होगा answer and the right answer is option B राजा शक्तिकरन ने डोगरी script को introduce किया था जो की बहुत-बहुत important question बन गया है question number 12 the historic Mughal road connects which of the falling two places in Jammu and Kashmir ठेक है, तो Jammu-Kishmir में Mughal road का नाम तो आपने सुना ही होगा तो Mughal road किन दो जगाओं को किन दो places को join करता है वो आप मुझे बताएंगे options आपके सामने है option A है श्रीनगर और पहलगाम option B राजोरी और पुंच option C पुंच और शोपिया and option D श्रीनगर और शोपिया तो right answer को guess कर ले right answer आने वाला है within seconds and the right answer is option C पुंच और शोपिया जी हाँ पुंच और शोपिया जो है वो connect होते हैं through Mughal road and आप मुझे बताएंगे कि Mughal road की total length कितनी है ये भी एक important question बन सकता है तो आप मुझे comment section पे बताएंगे what is the total length of Mughal road क्योंकि ये किसको join करता है पुंच को कश्मीर वैली से join करता है so let's see the question number 13 who among the falling is the Jammu based actor declared among the top 6 martial artists around the world तो बहुत important question है और proud की भी बात है कि Jammu के कोई actor है जिनको top 6 martial artist में शामिल किया गया इस list में होना बहुत बड़ी बात है तो देखते है answer क्या है तो चरी option देखते है option है अबरार काजी option B विद्यूत चम्वाल option C राहुल बट and option D अमीर बशीर तो right answer आने वाला है आपके सामने and the right answer is option B विद्यूत जम्वाल जी हाँ विद्यूत जम्वाल जो की अब बल्यूवूड के काफी मशूर एक्टर बन चुके हैं वो जम्मू से हैं और इसके साथ उनको आल ही में पीछे top six martial जो आर्टिस्ट है वर्ल्ड की उस लिस्ट में शामिल किया गया था question number 14 देखते हैं the famous नंगाली साहिव is situated on the bank hop तो जो नंगाली साहिव गुर्दवारा है वो एक तो जम्मू किश्मीर में है लेकिन कहां पर है यह आप मुझे बताएंगे comment section में और question क्या है कि वो किसके किनारे पे है option A है पुलस्ता river option B शिनाब river option C दुरूंगली नाला and option D मधुमती river तो ज़ल्दी से answer को guess करने कि इन में से किसके किनारे है नंगाली साहिव तो मैं right answer बताने लगा हूँ आपको and the right answer is option C दुरूंगली नाला तो यह याद रखिएगा कि नंगाली साहिव जो कि कहां पर है यह आप मुझे बताएंगे और यह किसके bank पे है दुरूंगली नाला के पास है चलिए देखते हैं last question of the session बहुत ज़ली session खतम हो जाता है तो चलिए देखते हैं last question क्या है तो पिश्मीना शॉल्स आप मुझे बताएंगे कि वो किस domesticated animal की वूल से बनाया जाता है तो option A है चंग ठंगी गोट option B है चोकला शीप option C गुरेज शीप and option D बीतल गोट तो इन में से एक कौन सा domesticated animal है कश्मीर का जिसकी वूल से जो है वो पिश्मीना शॉल्स बनाया जाते हैं जो कि world famous है तो right answer आने वाला है hope आपने answer को guess कर लिया होगा and the right answer is option A चंग ठंगी गोट तो चंग ठंगी गोट की भी सारी wool नी यूज होती है undercoat wool यूज होती है and पिश्मीना शॉल्स जो है वो world famous है क्योंकि ये आपकी ring में से पूरा shawl निकल सकता है इतना soft होता है तो और साथ में ये बहुत famous भी है और ये कौन सी गोट की वूल से बनता है चंग ठंगी गोट से तो important question है आ सकता है exam में and hope आपने आज का session enjoy किया होगा please comment section में जरूर बताईएगा कि आपको ये questions कैसे लग रहे है कैसा level है कोई भी चीज अगर कोई भी query है आपकी तो comment section है आपके लिए तो चले so thank you have a nice day और जी हाँ जितना like और share हो सकता है जादा कीजिए ताकि मैं आपके लिए और से और अच्छे से अच्छे questions डूण के लाऊ और ताकि मैं भी motivated रहूँ अगर अच्छे views नहीं आएंगे तो motivation fall हो जाता है फिर सोचते हैं कि रहने ही देते हैं ठीक है तो मुझे भी motivate कीजिए कि yes I am doing good and so thank you have a nice day